नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। Pension से जुड़ा हुआ latestnews, ताज़ा अपडेट एक बार फिर से दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठावस्था pension धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। यदि आप भी इन सभी pension में से किसी भी एक pension का लाभ ले रहे हैं, आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जैसे कि आप नोटिफिकेशन में देख पा रहे हैं, यूपी पेंशन दिवाली का तोहफा, सभी pension धारक हो जाए तैयार। महीने की इस तारीख से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार द्वारा pension के तीन तीन हजार रुपये सभी pension लाभार्थियों के बैंक खाते में सरकार ट्रांसफर करने जा रही है। अब किन लाभार्थियों को इस बार यह लाभ मिलने जा रहा है और कौन सी तारीख से मिलना प्रारंभ हो रहा है, ये सभी जानकारी आज आप इस वीडियो के माध्यम से जानने वाले हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। हम बात कर रहे हैं pension योजना के बारे में। आप कोई से भी pension धारक हो सकते हैं, जैसे कि दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठावस्था। दोस्तों पहले उत्तर प्रदेश राज्य में सभी pension धारक को पाँच सौ रुपये प्रति महीना pension दी जाती थी। इसी प्रकार से तीन महीने किस्त पंद्रह सौ रुपये हो जाते थे, जो कि तीन महीने के अंतराल पर सभी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठावस्था pension धारकों को दिए जाते थे। हालांकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार द्वारा वर्ष 2022 के अंतर्गत pension में बढ़ोतरी की गई है, यानी कि पाँच सौ रुपये तो आपको पहले दिए जाते थे और वर्ष 2022 के अंतर्गत पाँच सौ रुपये की और बढ़ोतरी होने के बाद अब प्रति माह एक हज़ार रुपये, अब प्रति माह एक हज़ार रुपये महीना pension दी जा रही है। इसी के हिसाब से जो आपको तीन महीने की किस्त मिलेगी तो वह आपके यहाँ पर तीन हज़ार रुपये हो जाते हैं। यानी कि इस बार जुलाई, अगस्त और सितंबर, इन तीनों महीने की जो आपकी pension मिलने वाली है वह pension के तीन हज़ार रुपये आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र होने वाले हैं। दीपावली का यह तोहफा आपको मिलने वाला है। अब बात आती है किन pension धारकों को यह लाभ मिलने वाला है और किसको नहीं दिया जाएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि किसको यह लाभ दिया जाएगा। यहाँ पर आप देखिए दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा pension का ekyc सभी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठावस्था pension धारकों के लिए सरकार ने अनिवार्य किया हुआ है। जिस pension धारक ने अपना ekyc यानी का अपना pension का आधार प्रमाणीकरण करा लिया है तो एक तो उनको pension दी जाएगी, इसके बाद उन्हें दूसरा कार्य करना था अपना, यदि किसी pension धारक का काफ़ी ज़्यादा समय पुराना बैंक खाता है तो उन्हें अपना आधार कार्ड और यहाँ पर मोबाइल नंबर, तीसरा दस्तावेज है उनका पैन कार्ड, इन तीनों दस्तावेजों की फ़ोटो स्टेट कराकर जिस बैंक में खाता है उस बैंक में जमा कर देने थे। इससे आपका यहाँ पर आधा यानी कि आपका बैंक सत्यापन पूरा हो जाया था, यानी कि बैंक सत्यापन आपका पूरा हो गया था। अब दो कार्य तो आपने कर लिए हैं, तीसरे कार्य उन pension धारक को करना है जिसके नाम में स्पेलिंग्स में महिला है या पुरुष है, जनरल ओबीसी माइनॉरिटी किस कैटेगरी में आते हैं। दोस्तों उसके बाद आता है आपका बैंक विवरण। बैंक विवरण में आपका न, आपके अकाउंट नंबर और दूसरा है आपका एफएससी कोड और आपके बैंक का नाम। ये सभी चीज़ें आपकी सही होनी चाहिए। आप कैसे पता कर सकते हैं, इसके लिए आपको अपनी pension आईडी की ज़रूरत होती है। pension I'd login करने के लिए आपके पास आपका यहाँ पर pension रजिस्ट्रेशन संख्या पहला दस्तावेज है, दूसरा है आपका मोबाइल नंबर। आप सरकार द्वारा जो आपके राज्य सरकार का pension पोर्टल है उस पर जाकर आप अपनी pension आईडी को लॉग इन करके अपने pension pension एप्लीकेशन फॉर्म की जांच कर सकते हैं। यदि जांच के दौरान आपकी कोई गलतियां पाई जाती है तो आपको pension का लाभ नहीं मिल पाएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर कार्य ज़्यादातर ई के वाई सी का पूरा हो लिया है और जिसकी गलती हो रही थी वह गलती भी यहाँ पर सुधार दी गई है। अब जिसने यह कार्य पूरा कर लिया है उनको pension के तीन तीन हज़ार रुपये का जो लाभ है, किस्त है, वह बैंक खाते में ट्रांसफ़र होने जा रही है। जिस pension धारक ने अभी तक अपनी pension का ई के वाई सी भी नहीं कराया है और यदि pension एप्लीकेशन फॉर्म में कोई गलतियां हो रही है, करेक्शन कराना है तो वह नज़दीकी सी एस सी सेंटर पर जाकर करा सकते हैं। pension का ई के वाई सी कराने के लिए पहला दस्तावेज आधार कार्ड है, दूसरा है आपका यहाँ पर बैंक की पासबुक, दूसरा है आपका पेंस बैंक की पासबुक और यहाँ पर आधार कार्ड और मोबाइल नंबर। इन तीनों दस्तावेजों की आपको आवश्यकता होने वाली है और आप अपने नज़दीकी सीएससी सेंटर पर जाकर अपने pension एप्लीकेशन फॉर्म की जो गलतियाँ हो रही है नाम में, स्पेलिंग्स में, मात्राओं में, वह सुधार करा सकते हैं। और यदि अपना ई के वाई सी करा सक कराना चाहते हैं तो ई के वाई सी कराने के लिए आपका आधार कार्ड और मोबाइल नंबर, इन दोनों दस्तावेजों की आवश्यकता होती है। अपनी pension का ई के वाई सी भी करा सकते हैं। दोस्तों आपके पास बहुत ही कम समय बचा हुआ है और जल्द ही सरकार आपके बैंक खाते में ये pension राशि ट्रांसफ़र करने वाली है। चलिए दोस्तों अब तारीख भी हम आपको बता देते हैं कि कौन सी तारीख से प्रारंभ सरकार pension को ट्रांसफ़र करने जा रही है। दोस्तों यहाँ पर पंद्रह अक्टूबर से पंद्रह अक्टूबर से लगाकर इकतीस अक्टूबर तक सरकार दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठावस्था pension धारकों की pension ट्रांसफ़र करने जा रही है। यह लाभ आपको मिलने वाला है, दीपावली का तोहफा यह मिलने वाला है। जो जानकारी हमने आप तक दी है यह मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के अनुसार आप तक जानकारी पहुंचाई जा रही है। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा।
आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।